Hi everyone, welcome to ChemOptimise. I hope all of you are doing well. So, इस चैनल में हम लोगों ने एक नया सीरीज स्टार्ट किया है दैट इज़ ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स, जो कि BSc CBCS का 6th semester में इंक्लूडेड है। और इस सीरीज़ में हम लोगों ने ऑलरेडी एक वीडियो डिस्कस कर लिया है। आप लोगों ने अगर उस वीडियो को चेकआउट नहीं किया है then you can check it out from the I button. And if you are new to this channel please subscribe the channel and hit the bell notification, ताकि आप लोग को पता चल जाए जब भी मैं एक नया वीडियो अपलोड करूँ और मुझे भी अपना एफर्ट्स का वैल्यू मिले आप लोग के सपोर्ट के साथ। आप लोग का सपोर्ट बहुत अहमियत रखता है इस चैनल के लिए, so please keep on supporting. So इस चैनल में हम लोग BSc CBCS syllabus का जो टॉपिक्स है, सिलेबस है, उसके ऊपर वीडियोस डिस्कस करते हैं, उसका डिफरेंट टाइप्स ऑफ कॉन्सेप्ट्स लेके हम लोग इस चैनल में डिस्कस करते हैं। सो, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं part 2 of the organometallic series. So please stay tuned and let's move on to the topic. So last वाले वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था about hapticity of ligands and what are organometallic compounds. So hapticity के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया है अप टू ट्राई हेप्टोलिगेंड्स। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ट्राई हेप्टोलिगेंड्स के बाद कैसा टाइप ऑफ लिगेंड्स हम लोग को देखने को मिलता है, कितना और Hapticity हम लोग को देखने को मिलता है generally in various types of ligands. So first of all let us start with tetrahapto ligands. So it is designated as eta 4 और टेट्राहेप्टो लिगेंड्स में 4 कार्बन एटम्स जो है वो मेटल के साथ एसोसिएटेड रहता है। सो लिगेंड्स का 4 कॉन्जिक्यूटिव कार्बन एटम्स मेटल के साथ एसोसिएटेड रहता है in this type of ligands. For example this is butadiene और यहाँ पे चारों कार्बन एटम जो है they are in conjugation with each other और यहाँ पे पाई बॉन्ड्स जो है they are in conjugation. So चारों carbon atoms they will be associated with any metal and this is a tetrahapto ligand. Again this is also a tetrahapto ligand. यहाँ पे दो पाई बॉन्ड्स है और ये दो पाई बॉन्ड्स चार कार्बन एटम के बीच में है। तो ये चार कार्बन एटम और ये दो pi bonds they are in conjugation with each other. तो ये चारों कार्बन एटम जो है this four carbon atoms They will be associated with any metal, they can be associated with any metal. So this is one type of tetrahapto ligand. यहाँ पे क्योंकि ये वाला कार्बन एटम जो है वो कॉन्जुगेशन में नहीं है, so it can not be associated with a metal. यहाँ पे अगर एक निगेटिव चार्ज होता तब वो मेटल के साथ एसोसिएट कर पाता, या फिर अगर यहाँ पे एक रेडिकल होता फिफ्थ वाले कार्बन एटम में तब वो मेटल के साथ एसोसिएट कर पाता। सो यहाँ पे hapticity will be equal to 4. Again this is another type of ligand. यहाँ पे तीन पाई बॉन्ड है, लेकिन अगर ऐसे दिया हुआ रहे कि this two pi bonds are associated with a metal, तो इसका मतलब ये है कि ये दोनों पाई बॉन्ड कॉन्जुगेशन में है। ऑब्वियसली यहाँ पे तीनों पाई बॉन्ड ही कॉन्जुगेशन में है, लेकिन सिर्फ ये दोनों पाई बॉन्ड जो है यहाँ पे दिखाया गया है कि they are associated with a metal. So here hapticity is equal to 4. Again for this type of ligand cyclooctatetraene, यहाँ पे चार पाई बॉन्ड रहता है, लेकिन अगर ऐसा दिया हुआ हो इसका मतलब ये है कि ये दो पाई बॉन्ड जो है ये चार कार्बन एटम के बीच में जो दो पाई बॉन्ड है they are associated with the metal centre, so here hapticity is equals to 4. दो यहाँ पे क्या है, चारों पाई बॉन्ड कॉन्जुगेशन में है, लेकिन सिर्फ दो पाई बॉन्ड ही मेटल के साथ एसोसिएटेड है, so here hapticity is 4. So these are some examples of tetrahapto ligands. So next we have pentahapto ligands and this is designated as eta 5. तो यहाँ पे पांच carbon atoms of the ligand which are consecutive to each other, they will be associated with the metal center. For example, cyclopentadienyl radical. This is cyclopentadienyl radical. ठीक है, तो यहाँ पे ये रेडिकल जो है this will be in conjugation with all the carbon centers. ठीक है, ये ऐसे मूव करेगा between all the carbon centers because this will be in conjugation. तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, if we break down the pi bonds as radicals, तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं। सो यहाँ पे all the radicals will be in conjugation, so we can write like this. तो यहाँ पे अगर हम लोग ऐसे लिखें, सो इसका मतलब ये है कि इस साइक्लोपेंटाडाइनाइल रेडिकल का पांचों carbon atoms they are associated with this metal center. So here hapticity is equals to 5.
Similarly for cyclopentadienyl anion, here also this negative charge will be in conjugation between all the carbon atoms. तो यहाँ पे भी hapticity will be equal to 5 और इसको हम लोग ऐसे भी दिखा सकते हैं like this. So here hapticity will be equal to 5 in case of this organometallic compound. लेकिन सेम लिगैंड में फिर से Hapticity चेंज भी हो सकता है अगर इसको हम लोग ऐसे लिखें लाइक this, okay, या फिर हम लोग इसको एरो ना दिखा के इसको सिंपली हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं। तो इसका मतलब ये है कि सिर्फ ये कार्बन सेंटर जिसमें निगेटिव चार्ज था that is associated with the metal centre, तो यहाँ पे हो जाएगा Hapticity 1, ठीक है, but for this hapticity is equals to 5। Okay, again another example of pentahapto ligand is this type of ligand, ठीक है। यहाँ पे दो पाई बॉन्ड है और ये दो pi bond is in between 4 carbon centres and ये वाला जो कार्बन सेंटर है this is attached to this metal centre, ठीक है। मे बी यहाँ पे एक निगेटिव चार्ज है एंड this negative charge के थ्रू ये इस मेटल सेंटर से एसोसिएटेड हुआ है। सो यहाँ पे पांचों जो कार्बन सेंटर है they are associated with the metal center like this. So here also hapticity is 5. So next we have hexahapto ligand. यहाँ पे 6 consecutive carbon atoms जो है of any ligand they will be attached to the metal center and this is represented as eta 6. So the most common example is benzene ring. तो benzene ring में 6 कार्बन सेंटर्स जो है they are in conjugation with each other, the pi bonds between them are in conjugation with each other and through these 6 carbon atoms they can be attached to a metal center by the pi bonds. So benzene ring is an example of hexahapto ligand. Again for this type of ligand यहाँ पे 3 pi bonds है and these 3 pi bonds are in conjugation with each other. So we can write it like this also.
Since these three pi bonds are in conjugation with each other, so we can write like this also, and this will be associated with a metal center. तो यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5, 6 carbon atoms are associated with the metal center. So यहाँ पे Hapticity 6 है. Again another example is cyclooctatetraene, जो हम लोगों ने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था। यहाँ पे 4 पाई बॉन्ड है, लेकिन अगर इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, अगर 3 pi bonds are in association with a metal center like this, okay, so यहाँ पे 1 2 3 4 5 6, 6 carbon atoms are associated with this metal, तो यहाँ पे Hapticity जो है वो 6 होगा। Next we have hepta hepto ligands and this is designated as eta 7. यहाँ पे 7 consecutive carbon atoms of ligands will be associated with a metal center. ठीक है, for example cyclohepta, cyclohepta trienyl ligand. Okay, तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे 3 पाई बॉन्ड है और एक निगेटिव चार्ज है and all of them are in conjugation with each other. तो 7 कार्बन सेंटर है यहाँ पे, ठीक है। सो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं। So this 7 carbon centers are in conjugation through the pi bonds and the negative charge. तो यहाँ पे 7 carbon atoms can be associated with a metal center and hapticity will be equal to 7. So the last one that we have is the octaheptoligands and it is designated as eta 8. यहाँ पे 8 consecutive carbon atoms of the ligands are associated with the metal center. So the most common example is cyclooctatetraene. So cyclooctatetraene में 4 पाई बॉन्ड रहता है and these 4 pi bonds are between 8 carbon atoms. इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं जहाँ पे all the 4 pi bonds are in conjugation with each other. तो यहाँ पे आठ कार्बन एटम्स जो है they can be associated with the metal centre. So यहाँ पे Hapticity 8 होगा। सो Hapticity निकालने में अगर हम लोग को कोई एक कॉम्प्लेक्स दिया जाए और अगर हम लोग को Hapticity निकालना है फॉर that complex, तो हम लोग को ये देखना पड़ेगा कि कितना number of carbon atoms are actually attached with the metal centres. Ligand का हर एक कार्बन एटम मेटल सेंटर के साथ अटैच नहीं रह सकता है कभी कभी। तो हम लोग को देखना पड़ेगा ध्यान से कि कौन-कौन सा कार्बन सेंटर जो है, कार्बन एटम्स जो है वो मेटल के साथ एसोसिएटेड है। कभी-कभी क्या होता है, कुछ एग्जांपल्स में जैसे हम लोगों ने देखा है, एक दो कार्बन सेंटर जो है वो मिस हो जाता है, वो हम लोग स्किप कर देते हैं। Even if all carbon atoms के बीच में कंजुगेशन रहे, हम कभी-कभी स्किप कर देते हैं एक दो कार्बन एटम्स को और बाकी कार्बन एटम्स के बीच में कंजुगेशन जब होता है उसके साथ हम लोग मेटल को एसोसिएट करते हैं। तो हम लोग को सिर्फ बॉन्ड या फिर एरो देखना है अच्छे से कि कौन से पाई बॉन्ड के बीच में ये एरो दिया हुआ रहे। तो अगर एक पाई बॉन्ड के बीच में एक एरो रहे, इसका मतलब दो कार्बन सेंटर एसोसिएटेड है। अगर दूसरा एक पाई बॉन्ड के बीच में एक एरो रहे, इसका मतलब और दो कार्बन सेंटर एसोसिएटेड है। तो ऐसे करके हम लोग को ध्यान से ऑब्जर्व करना है। और एक जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप जो बोल सकते हैं हम लोग यहाँ पे, so this tip is for the concept of evaluating hapticity. So hapticity जो है, it is a continuous process. Hapticity is a continuous process. So इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल अगर हम लोग के पास एक लिगेंड ऐसे दिया हुआ रहे, यहाँ पे ऐसे पाई बॉन्ड्स है, थ्री पाई बॉन्ड्स है और कार्बन एटम्स one two three four five six seven eight है, ठीक है। या फिर अगर ऐसे दिया हुआ रहे, ओके, यहाँ पे one two three four five six seven carbon atoms है, तो यहाँ पे एट कार्बन एटम्स है और यहाँ पे सेवन कार्बन एटम्स है। लेकिन यहाँ पे कभी भी फर्स्ट एग्जाम्पल में कभी भी Hapticity जो है वो किसी भी वे से वो Hapticity सिक्स नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि यहाँ पे जो पाई बॉन्ड्स है they are not in conjugation. So क्योंकि ये दोनों पाई बॉन्ड्स जो है they are in conjugation but the third one is not in conjugation with the other two, तो इसलिए यहाँ पे Hapticity कभी भी सिक्स नहीं हो सकता। Hapticity फोर हो सकता है ये दोनों पाई बॉन्ड के थ्रू अगर मेटल जो है अटैच्ड रहे with the ligand, then hapticity can be four, but this ligand is not flexible enough कि ये घूम के ये पाई बॉन्ड के साथ आके अटैच्ड हो, थर्ड वाला पाई बॉन्ड के साथ आके अटैच्ड हो और यहाँ पे Hapticity सिक्स हो जाए, और कॉन्जुगेशन भी नहीं है इसलिए Hapticity सिक्स हो भी नहीं सकता। So this is not possible, this can be possible. Similarly second example में भी वही होगा, यहाँ पे कॉन्जुगेशन में नहीं है तीनों पाई बॉन्ड, सो यहाँ पे Hapticity सिक्स नहीं हो सकता है, ठीक है। And another concept is, rather we can say this is a definition which is called fluxional ligands. So fluxional ligands are those ligands which can change their hapticity, ठीक है। सो जैसे कि हम लोगों ने देखा है कुछ कुछ ligands different kinds of hapticity show करता है। फॉर एग्जाम्पल आज हम लोगों ने डिस्कस किया है अबाउट दिस साइक्लोपेंटाडाइनाइल। सो ये साइक्लोपेंटाडाइनाइल एनायन जो है वो Hapticity फाइव भी शो कर सकता है और वन भी शो कर सकता है। Similarly cyclooctatetraene, this can show hapticity four, hapticity six, hapticity eight also. So ऐसा type of ligands which can show variable hapticity, these are called fluxional ligands. So this was some concepts about the basics of organometallic compounds. एक classification हम लोगों ने complete कर लिया है discussion. Next classification हम लोग upcoming video में discuss करेंगे, so stay tuned. और आप लोग को अगर इन वीडियोस का कंटेंट्स अच्छा लगे then please make sure to like the video and share the videos among your friends so that this channel can grow. और आप लोग को अगर कोई भी सजेशन रहे या फिर फीडबैक रहे या फिर डाउट रहे, please feel free to comment down in the comment section. I will be very glad to address them. और आप लोग को ये लेक्चर का पीडीएफ नोट्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। And for more information and regular updates आप इस चैनल को फॉलो कर सकते हैं in Facebook and Telegram. Thank you so much for watching.